chrome ब्राउज़र के गंदे नोटिफिकेशंस को बंद कैसे करें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको भी chrome ब्राउज़र के थ्रू इस तरह के वल्गर नोटिफिकेशंस मिलती हैं और इन सभी नोटिफिकेशंस को आप बंद करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको इसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपना chrome ब्राउज़र ओपन करना है और फिर टॉप राइट कॉर्नर में थ्री वर्टिकल डॉट्स पर क्लिक करके सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद chrome की सेटिंग्स पेज में आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और एडवांस सेक्शन में साइट सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब chrome की साइट सेटिंग्स में आपको सबसे पहले notification ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर नेक्स्ट इंटरफेस में notification ऑप्शन के सामने टॉगल बटन को डिसेबल कर देना है। इसके बाद वो सभी website जिनमें आपने chrome ब्राउज़र के थ्रू विजिट किया होगा उनकी नोटिफिकेशंस ब्लॉक हो जाएंगी। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और साइट सेटिंग्स में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और कंटेंट सेक्शन में पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट ऑप्शन को भी आपको डिसेबल कर देना है। इसके बाद इसी सेक्शन में आपको इंट्रूसिव एड्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट इंटरफेस में इंट्रूसिव एड्स ऑप्शन को भी डिसेबल कर देना है। इन सभी ऑप्शंस को डिसेबल करने के बाद आपको साइट सेटिंग्स में स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है और बैकग्राउंड सिंक ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद बैकग्राउंड सिंक ऑप्शन को भी आपको डिसेबल कर देना है। तो दोस्तों, chrome ब्राउज़र की साइट सेटिंग्स में इन सभी ऑप्शंस को कस्टमाइज़ करने के बाद आपके chrome ब्राउज़र में 99.99% तक वल्गर नोटिफिकेशंस ब्लॉक हो जाएंगी। अगर इसके बाद भी थोड़ी बहुत नोटिफिकेशंस आपको मिल रही हैं तो अब आपको एक फाइनल काम करना है। आपको अपने फ़ोन में chrome ब्राउज़र पर लॉन्ग प्रेस करना है और ऐप इन्फो ऑप्शन पर क्लिक करके chrome ब्राउज़र का ऐप इन्फॉर्मेशन पेज ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज notification ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेक्स्ट इंटरफेस में अलाउ notification ऑप्शन को डिसेबल कर देना है। बस दोस्तों, यहाँ पर आपको इतना ही काम करना है। इसके बाद आपके chrome ब्राउज़र की सभी नोटिफिकेशंस बंद हो जाएंगी। जितने भी गंदे नोटिफिकेशंस आपको chrome ब्राउज़र के थ्रू मिलते थे वो सभी आपके फ़ोन में आना बंद हो जाएंगे। तो इस तरह से गाइज chrome ब्राउज़र की सभी नोटिफिकेशंस को आप ब्लॉक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।